तो कैसे आप सब उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम लगातार पंचायत सहायक भर्ती से लेटेस्ट अपडेट हर ज़िले की आपको दे रहे हैं। दोस्तों, एक और लेटेस्ट अपडेट आ रही है ट्रेनिंग के ज़रिए कि क्या ट्रेनिंग के माध्यम से कि ट्रेनिंग कैसे होगी, किस तरीके से होगी, कहाँ पे होगी, किस जगह की कहाँ होगी, ऐसी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। इससे पहले मैं आपसे एक निवेदन करूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि हर एक न्यूज़ आपको सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके। तो दोस्तों चलिए चलते हैं इस न्यूज़ पे, क्या लेटेस्ट अपडेट आ रही है इसको चलिए देखते हैं। दोस्तों नौ नवंबर की अपडेट है। निर्देशक पंचायती राज उत्तर प्रदेश सेवा में समस्त मंडलीय उपनिदेशक उत्तर प्रदेश, समस्त जिला पंचायत राज अधिकारी उत्तर प्रदेश, संख्या इतना, लखनऊ नौ नवंबर 2021। कार्यक्रम निर्देशक पंचायत राज उत्तर प्रदेश लखनऊ की अध्यक्षता में विभागीय योजनाओं एवं कार्यक्रमों की वर्चुअल बैठक जूम ऐप के माध्यम से प्रत्येक मंगलवार को आयोजित किए जाने के संबंध में। दोस्तों जूम एक ऐप के माध्यम से वर्चुअल बैठक को आयोजित किया जाएगा मंगलवार को, प्रत्येक मंगलवार को। इसमें पंचायत सहायक का क्या रोल है हम दोस्तों ये भी बताएंगे इसमें, क्योंकि इसमें थोड़ा लास्ट में वो ले जाके वो चीज़ दिखा रहा है, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। आप लोग वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए। उपयुक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि अधोहस्ताक्षरित के अध्यक्षता में विभागीय योजनाओं के कार्यक्रम की वर्चुअल बैठक जूम ऐप के माध्यम से प्रत्येक मंगलवार को सायं पाँच बजे आयोजित की जाएगी। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि कृपया वंचित सूचनाओं सहित प्रत्येक मंगलवार को सायं काल पाँच बजे वर्चुअल बैठक के प्रतिभाग करना सुनिश्चित करें। बैठक हेतु लिंक पृथक के उपलब्ध करा दिया जाएगा। संलग्न एजेंडा बिंदु। अब क्या क्या एजेंडा है, किस किस लिए यह बैठक कराई जा रही है वो उस पर दोस्तों अब चलिए आगे हम आपको दिखाते हैं। निजी सचिव माननीय मंत्री जी पंचायत राज विभाग उत्तर प्रदेश शासन को मंत्री के अवलोकन, मतलब इतने लोगों को दोस्तों इसमें संलग्न किया गया है, इतने लोगों को यह पत्र भेजा गया है। अब देखिए कौन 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 से विभाग से जुड़ी यह खबर है और पंचायत सहायकों का क्या इसमें रोल है। एजेंडा बिंदु वन योजना खंड आर जी एच एस प्रतिष्ठित स्थल निर्माण दो हज़ार इक्कीस इक्कीस से प्रगति स्थित प्रत्येक स्थल निर्माण दो हज़ार इक्कीस बाईस में प्रस्तावित की स्थिति। दोस्तों आप देख रहे हैं ये तमाम चीज़ें हैं, एक एक बिंदु है, लेकिन इसमें पंचायत सहायक कहाँ बिंदु है मैं सीधे उस पर आपको लेके चलता हूँ। आप देख रहे हैं सात नंबर आठ नंबर ऐसे तमाम आ जाएंगे इसमें पूरा नीचे जो पीडीएफ का तीसरा पेज है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। एजेंडा बिंदु तीन स्वच्छ भारत मिशन, एजेंडा बिंदु फोर माननीय उच्च न्यायालय से संबंधित वाद, माननीय उच्च न्यायालय न्यायालय में एनआईसी द्वारा विकसित वेबसाइट इंटरनेट के अनुसार लंबित वादों को प्रतिशत पत्र खादिल कराए जाने संबंधित प्रगति। माननीय उच्च न्यायालय, माननीय लोक सेवा अधिकरण में पारित आदेशों के अनुपालन की स्थिति। ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक accountant cum data entry operator से संबंधित रीच याचिकाओं में प्रतिशत पत्र दाखिल किए जाने से स्थिति। दोस्तों आप देख रहे हैं एजेंडा बिंदु फोर में मेंशन किया गया है, लेकिन एजेंडा पाँच में मैं आपको पूरा दिखा रहा हूं कि क्या इसमें जानकारी मेंशन की गई है। नवचयनित पंचायत सहायक accountant cum data entry operator का दो दिवसीय आवासीय प्रशिक्षण मंडल स्तर पर बरेली, झांसी, आजमगढ़ व बस्ती मंडल को छोड़कर बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से दोस्तों बरेली, झांसी, आजमगढ़ एवं बस्ती मंडल को छोड़कर, इसका मतलब यह है कि चारों मंडल की जो टाइमिंग है वो तो फिक्स हो गई, जैसा कि आपको पता है। इसमें मैं आपको बता देना चाहूँगा कि इसमें जो आजमगढ़ है इसका बलिया का एक दिसंबर को, एक, एक और दो दिसंबर को निर्देशित किया गया है। इसको छोड़ के दिनांक बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से उपनिदेशक पंचायत के निर्देशन में प्रस्तावित है। जिन पंचायत सहायकों का अनुबंध ग्राम पंचायत स्तर पर पूर्ण हो चुका है उसकी बैचवार सूची अपने मंडलीय उपनिदेशक पंचायत को प्रशिक्षण से तीन दिवस पूर्व उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें तथा प्रशिक्षणार्थ के आवास, चाय, नाश्ता एवं भोजन आदि की समुचित व्यवस्था कराने के लिए मंडलीय उपनिदेशक पंचायत को सहयोग प्रदान करें। इस प्रशिक्षण हेतु तकनीकी प्रशिक्षण सत्र के लिए आवश्यक कंप्यूटर की समुचित व्यवस्था प्रशिक्षण के पूर्व सुनिश्चित कराएं। दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे कंप्यूटर की व्यवस्था कराने को बोल रही है, बोला जा रहा है प्रशिक्षण के माध्यम से खाने पीने की व्यवस्था कराने को बोला जा रहा है, लेकिन ये जो चार मंडल हैं इनको छोड़ते हुए बरेली, झांसी, आजमगढ़ और बस्ती, क्योंकि इनका टाइमिंग फिक्स हो गया है, इनको छोड़ के ये सारी चीज़ें व्यवस्था कराने को लगातार बोली जा रही है। क्योंकि लखनऊ जाने में काफ़ी टाइम लग रहा है, काफ़ी समय लग रहा है, इसलिए यहाँ पे हमको लग रहा है कि ये लोग जल्द ही कुछ डिसीजन लेंगे और जिला पे ही इन, इन चार मंडलों को छोड़ के दूसरे जो मंडल बच रहे हैं उनकी केवल जिलावार ही ट्रेनिंग करा दी जाएगी, ऐसा दोस्तों हमें लग रहा है। दोस्तों ऐसी जानकारी हम आपको लगातार देते रहेंगे, आप हमारे चैनल पर बने रहिए। फिलहाल के लिए हम विदा लेंगे। जय हिंद।